दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे मसालेदार टॉपिक के बारे में जो ना ही सिर्फ आपके खाने को बल्कि आपकी पर्सनल लाइफ को भी स्पाइसी और बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकता है। जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है chili peppers यानी कि मिर्ची। क्या आप जानते हैं कि ये छोटे छोटे मिर्च के टुकड़े आपकी sexual health को और भी ज़्यादा बूस्ट कर सकते हैं और भी ज़्यादा इम्प्रूव कर सकते हैं? आज के इस video में हम डिटेल में समझेंगे कि कैसे ये chili peppers आपकी sexual स्ट्रेंथ को और इरेक्शन को इम्प्रूव करने में आपकी मदद करते हैं। chili peppers जो कि कैप्साइसिन से भरपूर होते हैं, वो ना ही सिर्फ आपके मेटाबॉलिज्म को स्पीड अप करते हैं बल्कि ये आपके ब्लड फ्लो को भी इम्प्रूव करते हैं, जो कि sexual health के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि ये स्पाइसी सीक्रेट आपके लिए क्या वंडर्स कर सकता है और इसको इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है। दोस्तों, chili peppers का मेन इंग्रेडिएंट होता है कैप्साइसिन। कैप्साइसिन एक नेचुरल केमिकल है जो कि इन chili peppers को तीखा बनाता है, यानी इनके अंदर जो मिर्च होती है वो इस कैप्साइसिन की वजह से ही होती है। लेकिन ये कैप्साइसिन सिर्फ आपको पसीने में ही नहीं नहलाता है, आपको बहुत ज़्यादा गर्मी ही नहीं लगा देता है, बहुत ज़्यादा मिर्ची ही नहीं लगाता है, बल्कि इसके जो हेल्थ बेनिफिट्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा कमाल के हैं, स्पेशली आपकी sexual health के लिए। कैप्साइसिन आपके ब्लड वेसल्स को फैला देता है, जिससे कि ज़्यादा फ्लड ब्लड जो है वो हमारे वाइटल ऑर्गन्स तक ईजिली पहुंच पाता है और इसकी वजह से हमारा जो sexual स्ट्रेंथ है, जो हमारा इरेक्शन है, वो भी एनहांस होता है और हमारी परफॉर्मेंस अच्छी रहती है। और यही कारण है दोस्तों कि chili peppers को अक्सर नेचुरल वे में sexual health को इम्प्रूव करने के लिए रिकमेंड किया जाता है। इसके अलावा दूसरा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है एंडोर्फिन्स। जब आप chili peppers को दोस्तों खाते हैं तो आपके ब्रेन के अंदर एंडोर्फिन्स रिलीज होते हैं, जो कि एक फील गुड हार्मोन की तरह होते हैं। ये एंडोर्फिन्स मूड को अपलिफ्ट करते हैं और ओवरऑल वेलबींग को भी एनहांस करते हैं, जो कि इनडायरेक्टली आपके लिबिडो को बूस्ट करता है, आपकी इच्छा को बढ़ाता है। और एक और इंटरेस्टिंग एरिया भी है जहां अभी रिसर्च ही चल रही है, वो है पोटेंशियल हार्मोनल इफेक्ट। कुछ इनिशियल स्टडी सजेस्ट करती हैं कि कैप्साइसिन जो होता है ये टेस्टोस्टेरोन लेवल्स को भी इन्फ्लुएंस कर सकता है, जो कि मेल sexual health के लिए एक क्रूशियल हार्मोन है। हालांकि इस एरिया में और भी ज़्यादा रिसर्च की ज़रूरत है टू कंफर्म कि कैसे ये सब कुछ होता है, लेकिन फ़िलहाल जो इनिशियल रिसर्चेज हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉमिसिंग है और इससे ये बात समझी जा सकती है और उम्मीद की जा सकती है कि वाकई में आने वाले टाइम में ये बात सिद्ध हो ही जाएगी कि कैप्साइसिन जो है वो टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट भी कर सकता है। तो चलिए अब आते हैं अपने मेन टॉपिक पर और बात करते हैं कि chili peppers को यूज़ करने के कौन-कौन से तरीके होते हैं। तो सबसे पहला तरीका जो कि चिली पेपर को यूज़ करने के लिए आप अपना सकते हैं दोस्तों, वो है चिली पेपर टी।
चिली पेपर टी बनाना में बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और इसे रेगुलर पीने से आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट्स मिल सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए होगा एक फ्रेश चिली पेपर, यानी एक मिर्ची आप ले लीजिए, लाल भी ले सकते हैं, हरी भी ले सकते हैं, फ्रेश लेनी है आपको, सूखी भी नहीं लेनी है। और एक कप आपको चाहिए होगा बॉइलिंग वाटर, थोड़ा सा लेमन का जूस और थोड़ा सा हनी। तो सबसे पहले चिली पेपर को आप फाइनली चॉप कर लीजिए, काट लीजिए और एक कप पानी को उबाल कर उसे कप में निकाल के उसमें इस चिली पेपर को आप डाल दीजिए। उसके बाद इसे ढक के कुछ देर के लिए रख दीजिए, लगभग पाँच दस मिनट के लिए रख सकते हैं। और उसके बाद इसके अंदर आप थोड़ा सा हनी और थोड़ा सा लेमन ऐड कीजिए। इस टी को आप दिन में एक या दो टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। सुबह में आप इसको ले सकते हैं या फिर रात को सोते समय भी इसको आप ले सकते हैं। रात को सोते समय लेना आपके लिए ज़्यादा अच्छा होता है। ये टी आपके ब्लड सर्कुलेशन को बूस्ट करने में हेल्प करती है और साथ ही साथ आपके इरेक्शन को भी, यानी आपके अंदर जो तनाव आता है उसको भी स्ट्रॉन्ग बनाती है। दूसरा मेथड है दोस्तों चिली इन्फ्यूज्ड हनी को इस्तेमाल करना। इसके लिए आपको चाहिए होगा एक कप प्योर हनी और एक टीस्पून ड्राइड चिली फ्लेक्स, यानी लाल सूखी हुई मिर्च जो कुटी हुई आती है वो आपको चाहिए। कुटी हुई मतलब बिल्कुल पाउडर नहीं, जो मोटी कुटी हुई आती है ना वो आपको चाहिए। जैसे कुछ कुछ हम लोग पिज़्ज़ा के ऊपर जो डालते हैं उसमें बारीक बारीक उसके दाने भी निकलते हैं और पीसेस निकलते हैं, बीज भी निकलते हैं, उस टाइप की। तो सबसे पहले आप हनी को एक शीशे के मर्तबान के अंदर डाल दीजिए और उसमें फिर एक टीस्पून चिली फ्लेक्स जो आपने लिए हैं वो ऐड कर लीजिए और उसके बाद डिब्बे को बंद करके आप तीन से चार दिन के लिए धूप के अंदर रख दीजिए। ऐसा करने से ये चिली फ्लेक्स अच्छी तरीके से आपके हनी के अंदर इन्फ्यूज़ हो जाएंगे। इस हनी को आप रोज़ाना एक टीस्पून दिन में दो टाइम यूज़ कर सकते हैं और ऐसा करने से आप देखेंगे कि आपको जो रिजल्ट्स हैं वो बहुत ही जल्दी और बहुत ही बढ़िया मिलने लगेंगे। इन दो मेथड्स के अलावा आप चाहें तो सैलेड्स, सूप्स या फिर मेन डिशेस में फ्रेश या ड्राइड चिली फ्लेक्स को डाल के भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन हाँ, मॉडरेशन इज़ the key, क्योंकि ज़्यादा स्पाइसी फूड से हेल्थ इश्यूज़ भी आपको हो सकते हैं। So always use chili peppers wisely. वैसे जब हम chili peppers की बात करते हैं दोस्तों, तो उनके बेनिफिट्स सिर्फ sexual health तक ही सीमित नहीं होते हैं, ये आपके कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ को भी इम्प्रूव करते हैं और वेट लॉस में भी आपको हेल्प करते हैं। जैसा कि हमने पहले ही डिस्कस किया था, कैप्साइसिन ब्लड फ्लो को इम्प्रूव कर देता है by dilating blood vessels. Better blood flow का मतलब होता है less pressure on your heart, जो कि हार्ट डिजीजेस के प्रिवेंट करने में बहुत हेल्प करता है। दूसरा इंपॉर्टेंट बेनिफिट है पेन रिलीफ। दोस्तों, कैप्साइसिन अक्सर पेन रिलीफ ऑइंटमेंट्स में यूज़ किया जाता है बहुत सारी कंपनियों के द्वारा, because it has anti inflammatory properties. ये टेम्प्रेरी तौर पर पेन रिसेप्टर्स को नंब कर देता है, जिससे कि पेन फील नहीं होता है और हमें आराम मिलता है। This makes this a great option for those suffering from conditions like arthritis and muscle pain. तो दोस्तों, as you can see, chili peppers are not just about adding spice to your life, they can actually contribute significantly to your overall health.
Whether it's boosting your heart health or providing relief from pain, chili peppers have various benefits that make them worth including in your diet. दोस्तों, chili peppers के इतने सारे बेनिफिट्स देखने के बाद ज़रूरी है कि हम कुछ सेफ्टी कंसिडरेशंस और प्रिकॉशंस पर भी बात करें ताकि आप इसको यूज़ जो है वो सेफली और इफ़ेक्टिवली कर पाएँ। पहले बात करते हैं ओवर कंजम्पशन की। जितना दोस्तों chili peppers के बेनिफिट्स हैं उतना ही इंपॉर्टेंट है कि मॉडरेशन में इसको इस्तेमाल किया जाए। ज़्यादा कैप्साइसिन का इंटेक आपके स्टमक को इरिटेट कर सकता है, leading to gastrointestinal issues like heartburn और अल्सर्स या फिर एसिडिटी वगैरह। इसलिए हमेशा इंश्योर करिएगा कि आप मॉडरेशन में ही chili peppers का यूज़ करें, स्पेशली अगर आपको पहले से ही एसिडिटी या डाइजेस्टिव इश्यूज़ हैं तो ऐसे में आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है इसको कम क्वांटिटी में इस्तेमाल करना। अगला पॉइंट है स्किन सेंसिटिविटी और एलर्जीज। दोस्तों, कैप्साइसिन जब स्किन पर अप्लाई किया जाता है या कई बार इवन जब खाया भी जाता है तो ये टेम्परेरी तौर पर बर्निंग सेंसेशन दे सकता है, हमारी स्किन में इरिटेशन पैदा कर सकता है। इसलिए जब भी आप चिली बेस्ड प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल करें या इसके ये नुस्खे लें तो पहले एक स्मॉल पैच टेस्ट कर लें या फिर थोड़ा सा खाकर पहले देखें। अगर आपको इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, रेडनेस, इरिटेशन या कोई डिस्कम्फर्ट नहीं होता है तो इसका यूज़ आप आराम से कर सकते हैं, अदरवाइज़ इसको यूज़ नहीं करना है। और फाइनली अगर आपका डाइजेस्टिव डिसऑर्डर की प्रॉब्लम है, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम है या क्रॉन्स डिजीज़ आपको है या एसिडिटी है तो आपको chili peppers का इंटेक लिमिट कर देना है या बिल्कुल ही नहीं करना है। इसी तरह से प्रेग्नेंट वुमेन और जिन्हें हेमोरॉइड्स की यानी पाइल्स की शिकायत है तो उनको भी इस नुस्खे का इस्तेमाल नहीं करना है। तो चलिए इस video को यहीं पर रैप अप करते हैं। उम्मीद है आपको ये इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगी होगी। अगर आपको ये video पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर भी दूसरों के साथ कीजिएगा और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी फटाफट से कर लीजिए। इसी तरह की और इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप चाहें तो हमारे साथ व्हाट्सएप पर भी जुड़ सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर ये क्यूआर कोड स्कैन करके भी आप हमारे साथ व्हाट्सएप के जरिए जुड़ सकते हैं। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.